નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરે છે અંતરંગ. આજે આપણી સાથે છે કે એવું વ્યક્તિત્વ કે જેણે પોતાના અભિનયના બધા જ રંગ આપીને પોતાની જાતને એક લેવલ સુધી પહોંચાડીને યાદગાર ચહેરો બનાવી દીધો છે. Sumeet Raghavan અમારી સાથે. સુમિત जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में।
Thank you, thank you sir.
Sumeet ji, सबसे पहले तो ये ये सवाल मैंने ज़्यादातर लोगों को पूछा है कि ये ना एक्टिंग में आना ये कभी प्री डिसाइडेड नहीं होता है, लेकिन कोई बोलता है कि यार यार ये बंदा चलेगा बॉस, इसको कहीं करवाओ, तो ये ये मौका कब आया था?
जी।
स्कूल में, कॉलेज में, या कोई प्रोफेशनल कोई आ, आ, कोई जौहरी था जिसने पहचान लिया?
मेरे ख्याल से ये मेरे जिनके कोख से मैंने जन्म लिया वही दो जौहरी थे मेरे माता पिता। इन्होंने परखा शायद। बचपन की बात है, मैं ऐसे मिमिक्री करता था, गाने वाने गाता था, आ, तो लेकिन लेकिन बहुत शर्मीला था। तो मुझे मैं हमेशा मम्मी का पल्लू पकड़ के पीछे छुपा रहता था और मम्मी ऐसे हाथ पकड़, चलो चलो बाहर आओ, देखो कौन है, इनको ये करके बताओ, वो वो टिपिकल जैसा होता है। तो चलो अंकल को बाबा ब्लैक शिप <laughs> बोलो, चलो, तो उस टाइप का था। आ, तब एक मिमिक्री की एक कैसेट आई थी जॉनी भाई की, तो वो रट ली मैंने, वो रट ली और फिर उसी के शोज़ में घर में और दोस्तों के घर में और गण गणेशोत्सव के मंडल में करता था।
जी।
तो धीरे धीरे फिर मम हाँ उस टाइप का <laughs> वो कबड्डी कबड्डी का एक आया था उनका।
तो गा रे, तू गा रे, ठीक जी, कबड्डी वाला यार,
तो फिर मम्मी पापा को लगा कि नहीं भैया एक काम करो बेटा, तुम पढ़ाई पहले पूरी करो। मैंने कहा हाँ चलो ठीक है। मुझे कोई एक्टिंग ही करनी है, गाना ही गाना है, ऐसा नहीं था, ऐसा बिल्कुल नहीं था।
ऐसा कोई जहन में नहीं था।
लेकिन स्कूल स्कूलिंग कंप्लीट होते होते मई महीने की जो छुट्टियां होती है, वेकेशन होती है, उसमें आवारागर्दी करने से अच्छा मम्मी पापा ने कहा कि इसे हम किसी एक्टिंग स्कूल में डाल देते हैं, कुछ होगा नहीं, ये ज़रा इंट्रोवर्ट है तो ज़रा खुल जाएगा। तो सुलभा देशपांडे और अरविंद देशपांडे का एक वर्कशॉप चलता था दादर में, आ, मैं बात कर रहा हूँ नाइनटीन एटी थ्री की।
ओके।
आ, तो उसमें मुझे उन्होंने डाल दिया।
और यही साल था जब पहला ब्रेक आपको मिला।
जी, मैंने फास्टर फेणे मेरी जो पहली सीरियल थी बच्चों चिल्ड्रन सीरियल, वो मैंने तब की। आ, तो अरे वाह, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो पता चला तैंतीस चौंतीस साल हो गए एक्टिंग करते करते, which is not bad. चलो शाबाश। <laughs> और फिर वहाँ से धीरे धीरे करते करते मराठी स्टेज की तरफ आया मैं। आ, मराठी स्टेज पे प्रथम बाल कलाकार के रूप से आया मैं।
फिर उम्र जब मैं 20 साल का हुआ तब वहाँ के जो बहुत बड़े प्रोड्यूसर थे मोहन वाघ, मोहन तोंडवलकर, सुरे सुधीर भट्ट, लता नार्वेकर, ये सारे मराठी थिएटर से जुड़े हुए नाम हैं जो जिन्हें हम कहेंगे ये स्तंभ है, ये पिलर्स है मराठी थिएटर के। तो फिर वहाँ से हमारी शुरुआत थिएटर के एक थिएटर का प्रवास शुरू हुआ। और फिर बस मम्मी पापा को लगा बस अब बेटा तुम्हें, और तब गाता भी था मैं, मैं गाने भी गाता था।
ओके
तो एक तरफ क्लासिकल हिंदुस्तानी म्यूज़िक की शिक्षा ले रहा था आ, सुरेश वाडकर जी के यहाँ, और दूसरी ओर मेरा प्रोफेशनल थिएटर भी चल रहा था। तब एक मोड़ आया जब मुझे ये डिसाइड करना पड़ा कि सिंगर या एक्टर।
ओके ओके
तो फिर सिंगर को मैंने थोड़ा रोक लिया और इस दिशा में बढ़ गया मैं।
आपने बताया कि बच्चा और कोई मटर गश्ती करे, इससे बेहतर है कि वो कुछ सीखे ड्रामा।
जी। जी। कुछ सीखे। जी।
मटर गश्ती की बात करें, क्या इसके लिए भी जाने माने है क्या?
नहीं नहीं वैसे नहीं है, आ, लेकिन आ, मैं जैसा मैंने कहा आपसे थोड़ी देर पहले कि मैं बहुत बुझा बुझा हुआ सा रहता था। मेरा बड़ा भाई है जो मेरे बिल्कुल विपरीत था। हाँ, वो भी गाता है और वो क्रिकेट खेलता था और वो वो स्टार था अपने सेंस में, you know, colony में सब पहचानते थे, अरे संतोष, अरे संतोष, संतोष। और मैं ए संतोष का भाई, ये संतोष का भाई।
ओके।
तो और मैं हमेशा छुपता था, डरा बुझा बुझा, डर डरा डरा, सहमा सहमा सा। तो ये एक तोड़ने के लिए, ये जो एक गुत्थी थी ना, उसे तोड़ने के लिए मम्मी पापा ने कहा कि इसे एक्सपोजर की ज़रूरत है।
ओके।
तो इसीलिए उनका एक तरीका था, वो सोच सही थी गलत थी, आज मुझे लगता है सही थी। आ, क्योंकि मम्मी पापा ऑफिस जाते थे, मैं अकेला घर पे बैठा रहता था, स्कूल करके घर आता था, क्लास करता था। तो मतलब मेरी दुनिया, मुझे मम्मी पापा जो था जो थे वो ज़रा थोड़ा थोड़ी और खुली छूट देना चाहते थे।
83 में पहला कदम, एंटर तो हो गए, लेकिन वो रिकग्नाइजेशन वाली बात आती है ना, वो मेरे हिसाब से आ, बिल्कुल लोग तराशते हैं उसको, जो व्यूअर होते हैं वो तराशते हैं, सीधा ही एक्सेप्टेंस ही नहीं मिल जाती इस इंडस्ट्रीज में।
जी। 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 हम्म। नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
वो वो कौन सी वाली बात थी जहां खुद को एक एहसास होता है कि नहीं बॉस, अभी अगर ये बंदे ने बोला है ना, या तो ये मुझे काम मिला ना, तो पक्का मुझ में कुछ हो गई।
हाँ। मैंने एक मैं एक प्ले कर रहा था, मराठी प्ले, जिसे मास्टर दीनानाथ पुरस्कार मिला, और वो शो हमारा दीनानाथ नाट्यगृह में था, विले पार्ले में। और सडनली मुझे ऐसे पता चला कि लता दीदी आई हैं,
ओह,
आशा ताई आई है, हृदयनाथ जी आए हैं, शरद जी पवार आए हैं, सुनील गावस्कर, रवि शास्त्री आए, संदीप पाटिल आए। तो ये लोग ऑडियंस में बैठे हैं और मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। और मैं था, I was, ये 1990 की बात कर रहा हूँ मैं, 25 साल हो गए इस बात को, 26 साल।
और वो मेरा मेन रोल वाला प्ले था जिसके लिए मुझे बेस्ट विशेष लक्ष्यवेदी कलाकार का अवार्ड मिला था नाट्य दर्पण का। और मैंने एंट्री ली, मैंने परफॉर्मेंस दी, सब हो गया प्ले। इंटरवल में मुझे प्रोड्यूसर साहब बुलाने हैं कि सुमित ज़रा आना यहाँ पर। मैं वीआईपी रूम में गया, देखा साक्षात गान सरस्वती सामने बैठी है।
ओह,
और जैसे ही मैं गया ना वो खुद उठने लगी, तो मुझे इतना, मैंने कहा नहीं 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 दीदी
क्या बात है,
बैठिए बैठिए, और मैं उनके पैरों पास पैरों के पास बैठ गया। उन्होंने कहा बहुत अच्छा काम करते हो बेटा तुम, और उन्होंने हज़ार रुपए का एक बख्शीश दिया मुझे।
ओ my God, क्या बात है, क्या बात है।
वो आज भी मैंने संभाल के रखा है। और हृदयनाथ जी के गले में हार था, उन्होंने अपने गले का हार निकाल कर मेरे गले में डाला। तो ये कुछ चीज़ें संकेत मुझे मिले कि आ, मुझे ऐसा लगा कि नहीं, मैं जो कर रहा हूँ, मेरे मम्मी पापा ने जो मेरे लिए तय किया है वही सही है।
ओके, ये यही बात बताई आपने कि पास्ट में 95 की भी यादें जब तरोताज़ा कर रहे थे आप, तो वो वो दिख रहा था, वो चमक दिख रही थी, वो एक्सपीरियंस शायद ज़िंदगी में कभी नहीं भूल पाएंगे वो इंसिडेंट। लेकिन सुमित जी, जो एक स्टार्टअप होता है, फिर गियर अप होता है, उसके बाद में टेक ऑफ होता है, फिर बिल्कुल स्टेडी हो जाता है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
नाउ वही एक्साइटमेंट क्या आज की तारीख में भी लग रही है? क्योंकि ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं, सुमित जी दिल में जो आए वो कहने के लिए जाने जाते, भले थोड़े शाही किस्म के, अपने आप कई बातों को दबाते भी है, लेकिन वो जो काम निकालने का तरीका होता है, एक डायरेक्टर होता है जो उसे मालूम है कि इस कलाकार में क्या पड़ा हुआ है, वो बाहर निकालने, वो कहीं कमी लगती है।
जी। जी।
नंबर ऑफ प्रोड्यूसर्स बढ़ गए, नंबर ऑफ प्लेस बढ़ गए, परफॉर्मेंस बढ़ गए, लेकिन वो तराशने वाले जो लोग थे उसकी कहीं कमी खलती है क्या?
हम्म। जी। जी, चैनल्स बढ़ गए। जी। देखिए, Television की बात करेंगे आप तो Television अब एक क्या कहें उसे, एक फैक्ट्री बन चुकी है कि आपको बाईस एपिसोड महीने में देने हैं, तो बस काम करते जाओ, काम करते जाओ। थिएटर में आज की तारीख में भी ऐसे डायरेक्टर्स मौजूद हैं जो बाकायदा आपका तेल निकाल देते हैं। एक एक्टर की मतलब उसकी उसकी कसौटी पे उसे साबित करते हैं। तो ऐसे डायरेक्टर्स यहाँ पर थिएटर में हैं मौजूद, Television में भी हैं, लेकिन क्या है ना, जब से ये वीकली से डेली का फॉर्मेट शुरू हो गया है, तब से आपके सामने कागज़ आता है, आपको दिन में अठारह मिनट करने हैं सर, अठारह मिनट शूट करने, मतलब एडिटेड मटेरियल अठारह मिनट होना चाहिए आपका। तो सोचिए कितने कितना प्रेशर होता है, तो वो कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है Television में। लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूँ, दो तीन एक्टर्स हैं जिन जिनको मैं बहुत मानता हूँ। एक दिलीप जोशी है हमारे, आ, कि दिलीप को मैं बहुत करीब से जानता हूँ। दिलीप के साथ एक गुजराती नाटक भी मैंने किया था, तो दिलीप के साथ दो शोज़ मैंने किए हैं।
तो मैं हमेशा मानता हूँ कि आपको अपने ऊपर भरोसा होना बहुत ज़रूरी है। आपको आपने जो गुडविल जो कमाया है इतने सालों तक, उसको बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है। पैसा कमाना ज़रूरी नहीं है।
ओके, यहाँ रोकूंगा, वक्त हुए छोटे से બ્રેક. દર્શકો, સુમિતજી સાથેની વાતો એક વિરામ બાદ. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં સુમીત રાઘવનજી સાથેની વાતો બીજા તબક્કાની. आपने बताया कि तेल निकालने वाली इंडस्ट्री है, ये तेल निकाल देती है, इतना काम सुबह से लेके शाम तक, स्केड्यूल टाइट पूरा, डायलॉग सब दिए हुए, सिचुएशन दिए, रट्टा मारना है, परफॉर्म भी करना है।
जी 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 बिल्कुल।
इतना तेल निकालने वाली इंडस्ट्री, इतना टैलेंटेड बंदा
जी जी
स्विच ओवर क्यों नहीं करते? फिल्म कम की है तो क्या ये मैं सीधा पूछ सकता हूं कि फिल्म वाले आ, को लगता नहीं है कि सुमीत जी में फिल्म में चल पाने वाला कोई कैरेक्टर है, या तो फिर खुद पसंद करते कि नहीं यार ये तेल निकालने वाली इंडस्ट्री अच्छी है,
जी जी। नहीं, मैं एक बात यहाँ पर क्लियर करता हूँ सर। ऐसा है कि मैं हमेशा एक प्रोजेक्ट करने के बाद ना तीन साल का ब्रेक ले लेता हूँ। जैसे मैं एक शो कर रहा था सजन रे झूठ मत बोलो 2011 में, बाद में मैंने सडनली ब्रेक ले लिया। मैंने कहा कि नहीं, अब मैं ज़रा अपने आप को थोड़ा सेल्फ एनालाइज करूँगा, रिजुविनेट करूँगा। तो मैं घर पे क्या बैठ के गिटार बजाता हूँ, गाना गाता हूँ, म्यूज़िक मेरा ये इज़ my second life. तो हमेशा मैं अपने आप को एनालाइज करता हूँ, क्योंकि ये शरीर जो है वो एक ढोल है, बजाने वाले आप ही हो। आपको कैसे बजाना है वो आपको तय करना है, या आपको दिन रात मेहनत करके काम करके इसको बर्बाद करना है, या आपको अपने परिवार के बस, और आपको आपके परिवार के साथ भी वक्त बिताना है।
या थोड़ा थोड़ा बजा के वापस ट्यून भी करना है,
तो मैं हमेशा मैं ये दूसरी पॉलिसी हमेशा फॉलो करता हूँ। इसीलिए फिल्म फिल्म में जब ये ब्रेक ले रहा था तब हॉलीडे फिल्म की मैंने अक्षय कुमार के साथ, आ, एक मराठी फिल्म भी की बीच में, आ, तो ऐसा बीच में एक थिएटर का एक मेरा एक प्रोडक्शन चल रहा है, तो वो एक मैंने मराठी प्ले भी किया। तो मैं वापस थोड़ी सांस लेता हूँ, थोड़ा ऑक्सीजन भरता हूँ अपने अंदर, और फिर वापस Television में कूद पड़ता हूँ।
वापस चार्ज अप करके और पुराने डिलीट करके वापस नए फॉर्मेट में आ जाता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
आपने बताया कि फैमिली, ओके, सुमित जी इतने नटखट जो स्क्रीन पे दिखते हैं, भले आपने शुरू में बता दिया कि आप बहुत शाही किस्म के इंसान थे, खुलते नहीं थे, लेकिन वो एक्सप्रेशन था, वो एक्सप्रेशन था जो एक्सप्रेस हो रहा था कि बहुत ज़्यादा खुलना नहीं है, लेकिन अंदर तो वो किशन कन्हैया पड़ा ही होगा।
जी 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 हम्म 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 हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट जी।
ओके, थोड़ी शादी की भी बात हो जाए, वो इंटरेस्टिंग ही हो गया, I am hundred percent sure.
<laughs> हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नाइनटीन नाइन्टी वन में जैसा मैंने कहा, आ, मैं एक प्ले कर रहा था, आ, और एक लड़की आई प्ले में मेरे ऑपोजिट हीरोइन का काम करने, तो मैंने पूछा डायरेक्टर से कि कौन है ये, और उसके पहले मैंने एक सुपरहिट नाटक दिया था। तो सडनली मैं थोड़ा ऐसा था, मैंने कहा कौन है नई लड़की, कौन है? तो कि ये चिन्मयी है। अच्छा कहाँ से है ये? बोले पूना से है ये, पूना में एक बहुत बड़ी कंपटीशन की बेस्ट एक्ट्रेस है, रह चुकी है। अच्छा अच्छा ठीक है। और फिर बातों बातों में पता चला कि अच्छा ये बहुत पढ़ती है, बहुत, मतलब वो सिर्फ ऊपर देखती है, बात करती है, वापस किताब, मतलब ये किताबें खाती है बेसिकली। तो मैंने कहा अरे भैया इससे तो अपनी बिल्कुल नहीं जमने वाली है। तो वो एक शो मैंने किया जिसके थोड़े बहुत शोज़ किए मैंने, और फिर मैं चला गया एक हिंदी फिल्म करने के लिए जो एक अलग कहानी है। उसके बाद में एक डेढ़ गायब रहा मराठी थिएटर से। 1993 में मैं दोबारा आया एक प्ले करने, और मैंने पूछा कौन मेरे ऑपोजिट कौन है? पीछे से मैं हूँ। तो मैंने पीछे मुड़ के देखा चिन्मयी है। दो साल के बाद चिन्मयी वापस मिली, और यहाँ पे जो है एक उसे भी एक अलग सुमीत दिखा जो थोड़ा बाहर जाके थोड़े आ, आ, वक्त की मार खा के वापस आया हुआ सुमीत दिखा। मुझे एक अलग चिन्मयी दिखी। आ, तो वहाँ पर हमारा जो है वो घुलमिल घुलमिल घुलना मिलना शुरू हो गया और हम दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। 1993 में we got married in 1996। आ, तब पैसे के लाले थे, मैं कुछ कमा नहीं रहा था। चिन्मयी गुजराती नाटक करती थी और गुजराती में थोड़ा बहुत अच्छा पैसा मिलता था, तो मैं मैडम थोड़ा पैसा देंगे तो, तो वो ही मेरा खर्चा भी करती थी।
ओके,
And then then suddenly then gradually we got married. 1996 में शादी हो गई। आ, वो एक महाराष्ट्रियन बैकग्राउंड से आती है, आ, मैं एक साउथ इंडियन बैकग्राउंड से आता हूँ। आ, तो मुझे पहले लगा कि कुछ सनसनाट, मतलब कुछ धमाकेदार होने वाला है, नहीं तुम इसके साथ शादी नहीं कर सकते और तुम नहीं अपना मुंह काला नहीं करोगी इसके साथ, उस टाइप का कुछ होगा, लेकिन वैसा कुछ नहीं हुआ।
स्मूथली।
अरे बहुत स्मूथली हो गया
ना वो आपने बताया कि वो घुल मिल गए।
जी।
ये घुल मिलने के लिए किसी को पहले तो बोलना पड़ता है।
हाँ, तो वही मैं कह रहा हूँ।
हाँ, तो कौन बोला था वो?
हाँ, तो नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी थ्री में जिस नाटक के लिए हम साथ में आए उस नाटक की ग्रैंड रिहर्सल हम कर रहे थे, और उस रात रिहर्सल करके हमें गोवा निकलना था क्योंकि गोवा में हमारे चार शोज लाइंड अप थे।
आप बोले थे या चिन्मयी जी ने बोला था?
एंट्री के लिए वो खड़ी है, ब्लैकआउट हो गया, मैं उसके ठीक पीछे बैठा हूँ, वो मेरे सामने खड़ी है, मेरी एंट्री को वक्त था, और मैंने पीछे से अंधेरे में उसको I love you कह दिया।
तो वो हड़बड़ा गई, हाँ ऐसे हो गई वो। और उतने में लाइट्स आ गए और उसे एंट्री लेनी थी। Thank God वो ग्रैंड रिहर्सल थी, पब्लिक शो नहीं था।
ओके।
वो एंट्री लेने को तैयार ही नहीं थी और वहाँ से डायरेक्टर चिल्ला रहा है, चिन्मयी अरे कहाँ हो तुम, एंट्री लो। हाँ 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 हाँ, ऐसे करके उसने एंट्री ले ली और डायलॉग्स भूल गई। तो मेरे वो तीन शब्दों ने इतना कमाल कर दिया कि वो बेचारी को डांट भी खानी पड़ी और वहाँ से बार बार मुझे ऐसे गुस्से से देख रही थी स्टेज पे से, और मैं विंग में था और मैंने ऐसे हाथ जोड़े, मैंने कहा सॉरी हाँ गलती हो गई, ये वक्त नहीं था लेकिन मुझसे रहा नहीं गया, तुम मेरे सामने थी, तुम्हारी पीठ थी और मैंने तुम्हें बोल दिया जो मेरे मन में आया, जो मैं काफ़ी देर से बोलने वाला था। तो ये एक आ, स्टाइल था I love you कहने का। और फिर वो बस वो आज मेरी धर्मपत्नी है।
आपने आपने बताया कि बीच वाला जो एक वक्त था जब फिल्म मैंने की थी, वो मैं बात बाद में बताऊंगा, बाद में बताऊंगा, लेकिन वह बात ही आप बताएंगे, मुझे पक्का भरोसा है मेरे नेक्स्ट सवाल के जवाब में।
जी। जी।
आपने बताया कि चिन्मयी जी ने ऐसा सुमित देखा जो दो साल में चोट खाया हुआ था, दुनियादारी को सही मायने में समझने के बाद दो साल के बाद हम मिले थे।
जी। जी। जी।
लाइफ में सबसे ज्यादा गिल्टी फील कब किया था? Because this show is known for confession और ऐसी बातें जो आज तक शायद बहुत कम लोगों को मालूम है।
या जी जी जी। <clears throat> नाइनटीन नाइन्टी वन में जो मैं पहला नाट मतलब चिन्मयी के साथ जो नाटक कर रहा था, जहाँ पे मैं थोड़ा ऐसे करके बात कर रहा था, आ, वो था ज्वालामुखी नाटक का नाम, जिसके मैंने सोलह सत्रह शोज़ किए। और तब मुझे एक हिंदी फिल्म आई। आ, हिंदी फिल्म का विषय था हीर रांझा, और उसी दौरान हीर रांझा इस विषय पर तीन फिल्में आ रही थी। एक अनिल कपूर श्रीदेवी की भी थी, एक और एक थी और एक हमारी थी। उसमें वो दो फिल्में आकर रिलीज़ भी हो गई, चली नहीं चली, हमारी फिल्म आज तक आई नहीं। तो हम शूटिंग करने गए बाहर, और मैं कि मैं हिंदी फिल्म करने जा रहा हूँ, वो वाला थोड़ा, वो उम्र ही वैसी थी ना, बीस बाईस साल का था मैं, बीस बाईस साल की उम्र में हिंदी फिल्म का हीरो, मराठी थिएटर से आया हुआ। फिल्म अच्छी बनी, तारीफ हुई, प्रेस ने देखी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो फिल्म आई नहीं, रिलीज़ नहीं हो पाई, क्योंकि कुछ केसेस थे हमारे प्रोड्यूसर डायरेक्टर पर, तो वो एसोसिएशंस ने बोला कि हम फिल्म रिलीज़ करने नहीं देंगे। और सडनली वो उसके बाद एक साल मेरे पास कुछ नहीं था। थिएटर से मैंने अपना नाता जो था वो तोड़ दिया था। काम धंधा कोई काम धंधा ऐसा सच नहीं, लेकिन क्रिएटिव पर्सन जब सडनली घर पर बैठ जाता है तो आ, मैं यहाँ पर इसीलिए अपने आप को भाग्यशाली कहता हूँ, क्योंकि ऐसे माँ बाप होना, आ, जो आज मैं उनका अनुकरण करने की कोशिश करता हूँ, जब अपने बच्चों को बढ़ता हुआ देख रहा हूँ कि मैं बस उन्हीं की तरह होना चाहता हूँ कि वो थे मेरे पीछे, कि उन्होंने मुझे वापस अपनी बाहों में ले लिया। और वो झटका मिला था मुझे, क्योंकि फिल्म नहीं आ रही थी, कुछ काम नहीं आ रहा था। आ, और तब ये एक नाटक आया दो साल के बाद, और मैंने डेस्परेटली हाँ बोल दिया, हाँ मैं करूँगा। कितने पैसे मिलेंगे? डेढ़ सौ रुपये मिलेंगे। ओके ठीक है मैं करूँगा, तैयार हूँ, पर शो। तो वो एक जो मैं ऐसे था नाइन्टी में, वो सडनली मैं ऐसे हो गया था।
तो वापस मेरा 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 सवाल, सबसे ज़्यादा गिल्ट फील कब किया?
जी। गिल्ट फील, गिल्टी फीलिंग ऐसे कभी हुई नहीं है। कभी कभी कुछ डिसीजंस को लेकर ऐसा लगता है कि अरे ये उस वक्त करना चाहिए था, मतलब ये वर्क रिलेटेड ही है। रिलेशनशिप में अक्सर ऐसा कभी हुआ नहीं है। हाँ, कभी कभी कुछ अनबन हो जाती है मियाँ बीवी में, तो वो बाद में पछतावा होता है, लेकिन उसे वो तो रोज़मर्रा की बातें हैं। लेकिन अर्थ शैटरिंग या आपको हिलाने वाला ऐसा आज तक मेरे साथ कभी हुआ नहीं है, टचवुड। तो इसलिए गिल्टी फीलिंग नहीं अभी तक ऐसे।
ओके। हाँ रोकूंगा अगेन वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, વિરામ બાદ અંતિમ તબક્કાની વાતો સુમિત રાઘવનજી સાથે. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં સુમિતજી સાથે અંતિમ તબક્કાની વાતો. पास्ट की बात कर ली, थोड़ा फ्यूचर की भी बातें करें।
जी। जी।
हर एक इंसान चाहता है कि मेरा, खास करके इस इंडस्ट्रीज में, और खुशनसीब है आप कि बचपन से मम्मी पापा ने प्रमोट भी किया, इंस्पायर किया, जबकि आपके बेटर हाफ है वो भी इसी फील्ड से।
जी। जी, जी। बिल्कुल। जी।
बच्चों के बारे में भी क्या, what you plan for that?
आ, बच्चे, मेरा हमारा बड़ा बेटा अठारह साल का है, आ, बेटी अभी टेंथ में जाएगी, वो पंद्रह साल की है। बेटी गाती है तो वो गाना सीख रही है, बेटा पियानो बजाता है तो उसे म्यूज़िक में कुछ करना है। आ, तो मैंने उन्हें, जो मैंने जैसे अभी पिछले सेगमेंट में आपसे कहा कि मैं बाकी कुछ करूं या ना करूं, लेकिन मैं एक अच्छा पिता बनने की हमेशा कोशिश करूंगा, एक अच्छा पति बनने की हमेशा कोशिश करूंगा, और इन दोनों के लिए एक अच्छा दोस्त बनने की अच्छी हमेशा कोशिश करूंगा।
ये ज़्यादातर होता है जैसे कि क्योंकि बहुत सारे केसेस हमने इस इंडस्ट्री में देखे, सोसाइटी में भी देखे, जहाँ पे कोई भी आइदर मेल और फीमेल, हस्बैंड या वाइफ, जो भी एक ऐसे पब्लिक फील्ड में है, ग्लैमर फील्ड में है, वहाँ पे ट्यूनिंग करना बहुत ही टफ हो जाता है, क्योंकि कन्विंसिंग जो है ना, वो आर्ग्यूमेंट्स होती है ना, वो शायद वो कन्विंस नहीं कर पाती और उस वजह से शायद वो अंतर बढ़ता है और वो एक एंड ऐसा आता है, ऐसा मौका आता है जो शायद दुखी करता है दोनों कैरेक्टर को।
जी। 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 बिल्कुल। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
इसके लिए बैलेंस करने के लिए जैसे आपने बताया कि कोई एक प्रोजेक्ट खत्म करके आप दो तीन महीना अपनी फैमिली के, फिर भी व्हाट आर द टिप्स आप देना चाहेंगे जो ऐसे ऐसे फील्ड में, इंडस्ट्री में है लोग?
जी। जी। हम्म। मैं देखिए, मैं टिप तो नहीं दे सकता, लेकिन मैं एक बात के लिए हमेशा हमेशा शुक्रिया शुक्रियादार या शुक्रगुजार रहूँगा।
देखिए, मेरी बीवी भी एक एक्टर है, लेकिन जब उसे पता चला कि उसका पति अब बहुत बिजी है, she took a back seat. देखिए, बहुत बड़ी बात है, आ, आपके साथ काम करने वाली सडनली वो पीछे आ जाती है, क्योंकि नहीं मैं पीछे से आपको सपोर्ट दूंगी, आप बढ़िए आगे, मैं बच्चों के साथ हूँ, आप जाइए आगे।
ये बहुत कम मिलता है।
तो इसीलिए ये सैक दो में से एक को हमेशा सैक्रिफाइस करना ही पड़ता है।
सेक्रीफाइस किसी दो में से एक को।
आ, नहीं, मैं ये भी नहीं कहूँगा, क्योंकि आज ऐसे भी हमारे बहुत सारे दोस्त कपल्स हैं जो दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, which is fair. लेकिन हमारे मामले में चिन्मयी को ऐसे लगा कि नहीं, आ, जब बच्चे बड़े हो रहे हैं तब मैं उनके साथ रहती हूँ।
असहिष्णुता का मामला ज़्यादातर ये इश्यू चला है, खास करके जो पब्लिक फील्ड में है, क्या मानते हैं आप?
जी जी सर, ये आ, मैं इसको ज़्यादा महत्व नहीं देता हूँ। देखिए, अब होता है जब मैं घर जाता हूँ तब मुझे कहीं लाइट चालू दिखती है, तब मैं बोलता हूँ यार क्या कर रहे हो तुम लोग यार, कितनी बार बोला तुम लोगों को, अब मुझसे टॉलरेट नहीं हो रहा है ये, मैं बार बार नहीं कहूँगा। देखिए, ये थोड़ा तो होते ही रहता है सब जगह, लेकिन
आप आपको लगता है आपको लगता है कि कई सारे इश्यूज ऐसे हैं जो इस देश में उठाए जाते जिसका कोई तुक नहीं होता है, और कहीं जो डेवलपमेंट वाले इश्यूज है उसकी चर्चा करने की बजाय, मैं इसलिए पूछ रहा हूं, ये शो आपका न्यूज चैनल में जाने वाला है, फिर भी न्यूज चैनल मीडिया के लिए आपकी राय में जानना चाहता हूं।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल जी जी सर, आप ही ने जवाब दे दिया आपके सवाल से कि देश में इतने बड़े बड़े प्रॉब्लम्स हैं कि प्लीज़ आप उन्हें उन पर नज़र डालिए। मैं एक बात कहना चाहूँगा कि इस देश जैसा कोई देश नहीं है, पीरियड। मतलब मैं भी देश विदेश घूम चुका हूँ, there is no place like India. कि आज एक तो ये जन्मभूमि है, कर्मभूमि है, मैं ये सोच भी नहीं सकता कि, और I I don't believe in असहिष्णुता। क्या है असहिष्णुता? सब सब फर्स्ट क्लास चल रहा है भैया। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें चीज़ों जैसा आपने कहा कि उसका कोई तुक नहीं होता, बहुत सारी चीज़ों का जस्ट उछाल दिया जाता है। जैसे बीच में हमारा एक दोस्त किकू को गिरफ्तार कर दिया, किकू को जेल में डाल दिया, तो मेरे ख्याल से हम सॉफ्ट टारगेट्स हैं। हम बोलते हैं कुछ तो उसका धाड़ करके कुछ इतना बड़ा हो जाता है कि भैया हम ही फंसते हैं, फिर हमें को जेल में डाल देते हैं। भैया हम हम देखिए हमारे मन की बात नहीं कर रहे हैं, हमें कोई देता है डायलॉग्स, एक कोई चैनल होता है, तो भैया इन दोनों को डालो ना जेल में, हमें क्यों डाल रहे हो?
ओके ओके, last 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 last,
जी
शुरू में आपने बताया कि बचपन से गाने का शौक था और उसमें आपने ट्रेनिंग भी ली हुई थी थोड़ी बहुत।
जी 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 जी
अगर मैं यहां कहूं
हाँ
कि एक गाना चिन्मयी जी के लिए अगर आपको गाना है तो कौन सा गाना पसंद करेंगे आप उनके लिए गाना?
जी अरे हाँ, हमारा फेवरेट गाना है एक, तेरे मेरे मिलन की ये रैना, हो तेरे मेरे मिलन की ये रैना, नया कोई गुल खिलाएगी, नया कोई गुल खिलाएगी, तभी तो चंचल है तेरे नैना, देखो ना देखो ना तेरे मेरे मिलन की ये रैना।
Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
Thank you thank you
દર્શક મિત્રો, આ હતી ખાસ વાત sumeet raghavan સાથેની. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી આપશો નમસ્કાર. Thank you very much, thanks again.
thank you so much, thank you. क्या कहें, गुजरात के बहुत बड़े केबल नेटवर्क के ऑफिस में बैठा हूँ, उनके स्टूडियो में बैठा हूँ, और इनसे बात करने के बाद पता चला कि ये सिर्फ गुजरात में नहीं बल्कि देश के बारह प्रमुख राज्यों में इनका जो है वो नेटवर्क फैला हुआ है। तो इनके साथ, मतलब Devang Bhatt जी के साथ बात करके, इनके अतिथि इस शो पर आकर बहुत मज़ा आया। अ, मैं वाकई में कह रहा हूँ कि अभी दस मिनट पहले ही इनसे बात हुई और जिस तरह से उन्होंने मुझे सवाल पूछे वो कमाल, मतलब इनका होमवर्क करने का स्टाइल मुझे बड़ा <laughs> पसंद आया। अ, बड़े आपको घेरे में लेने की बड़ी कोशिश करते हैं, आपको बचना चाहिए इनसे। हाँ, लेकिन बहुत मज़ा आया। He makes you feel at home. एक दोस्त जैसा जब एंकर होता है तब आप भी खुल जाते हो। तब ज़रूर देखिएगा हमारा ये एपिसोड, आपको बहुत मज़ा आएगा।